सर्वेभ्यो नमो नमः। आपके अपने यूट्यूब चैनल study sir ji में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हम इस वीडियो के माध्यम से एनसीईआरटी की कक्षा सातवीं की संस्कृत पुस्तक रुचिरा के सातवें पाठ संकल्पः सिद्धिदायकः के अभ्यास कार्य को करेंगे। अभ्यास कार्य करने से पहले आप लोगों से अनुरोध है, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं अथवा अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन भी दबाएं ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। इस पाठ से संबंधित एक वीडियो पहले भी बनाई जा चुकी है, यदि आपने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा तो कृपया उस वीडियो को ज़रूर देखें। उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और आई बटन पर उपलब्ध है, तो कृपया उस वीडियो को ज़रूर देखें। आइए शुरू करते हैं संकल्पः सिद्धिदायकः पाठ के अभ्यास कार्य को। सबसे पहले प्रश्न संख्या एक, जिसमें कहा गया है उच्चारणम कुरुतो, अर्थात नीचे कुछ शब्द दिए गए हैं, इनका उच्चारण करना है। अभवत, अकथयत, गच्छतो, नवेदयत, अपूजयत, स्वपिति, तपति, प्राविशत, अवदत, वदति स्म, वसति स्म, रक्षति स्म, वदति, चरति स्म, करोति स्म, गच्छति स्म, अकरोत्, पठति स्म। आइए प्रश्न संख्या दो करते हैं। प्रश्न संख्या दो, उदाहरणम अनुसृत्य रिक्त स्थानानि पूरयतो। उदाहरणों को देखते हुए रिक्त स्थान की पूर्ति करना है। हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था कि किसी भी लट लकार के शब्द में अगर स्म शब्द का प्रयोग करते हैं तो वह लंग लकार अर्थात भूतकाल का हो जाता है। आइए प्रथम पुरुष एक वचन, द्विवचन और बहुवचन के शब्द देखते हैं। उदाहरण के लिए वसति स्म, वसतः स्म और बहुवचन में वसंति स्म। इसी प्रकार पूजयति स्म और द्विवचन में इसका जो शब्द बनेगा पूजयतः स्म और बहुवचन में पूजयन्ति स्म। इसी प्रकार रक्ष धातु का प्रथम पुरुष एक वचन रक्षति स्म, द्विवचन रक्षतः स्म और बहुवचन में इसका जो शब्द बनेगा रक्षन्ति स्म।
चर धातु प्रथम पुरुष एक वचन में चरति स्म, द्विवचन चरतः स्म और बहुवचन में बनेगा चरन्ति स्म। क्री धातु प्रथम पुरुष एक वचन करोति स्म, द्विवचन में बनेगा कुरुतः स्म और बहुवचन में कुर्वन्ति स्म। तो ये थे लट लकार का, लेकिन इसमें स्म शब्द का प्रयोग करने पर यह लंग लकार का अर्थ प्रकट करता है। आइए अब लंग लकार के कुछ प्रथम पुरुष के एक वचन, द्विवचन और बहुवचन में शब्दों को देखते हैं। कथ धातु लंग लकार प्रथम पुरुष में बनेंगे अकथयत, अकथयताम, अकथयन। इसी प्रकार पूज धातु प्रथम पुरुष एक वचन में बनेगा अपूजयत, द्विवचन अपूजयताम और बहुवचन अपूजयन। इसी प्रकार रक्ष धातु प्रथम पुरुष एक वचन अरक्षतो, द्विवचन में बनेगा अरक्षताम और बहुवचन में बनेगा अरक्षण। तो ये था हमारा प्रथम पुरुष लंग लकार का एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। अब हम करेंगे मध्यम पुरुष। अवसह, अवसतम, अवसत। तो अपूज धातु का जो मध्यम पुरुष एक वचन में बनेगा अपूजयतः, द्विवचन अपूजयतम और बहुवचन में बनेगा अपूजयत। इसी प्रकार चर धातु मध्यम पुरुष एक वचन अचरः, द्विवचन में अचरतम और बहुवचन में बनेगा अचरत। इसी प्रकार अब हम उत्तम पुरुष को करेंगे। उत्तम पुरुष में पट धातु लंग लकार एक वचन में बनेगा अपठम, द्विवचन अपठावो और बहुवचन अपठामो। इसी प्रकार लिख धातु उत्तम पुरुष एक वचन अलिखम, द्विवचन में बनेगा अलिखावो और बहुवचन में बनेगा अलिखामो। इसी प्रकार उत्तम पुरुष एक वचन में बनेगा अरचयम और द्विवचन में बनेगा अरचयावो और बहुवचन में बनेगा अरचयामो। तो ये था हमारा प्रश्न संख्या दो। अब हम करेंगे प्रश्न संख्या तीन। प्रश्नानाम उत्तराणि एक पदेन लिखत, अर्थात नीचे कुछ प्रश्न दिए गए हैं, इन प्रश्नों का उत्तर एक पद में लिखना है। एक पद अर्थात सिंगल वर्ड में।
का नंबर, तपः प्रभावात् के सखायः जातः। तपस्या के प्रभाव से कौन मित्र हो जाते हैं? तो हमने पाठ में पढ़ा था कि पार्वती के तपस्या के प्रभाव से जंगल के सभी हिंसक जानवर मित्र हो जाते हैं। तो इसका उत्तर हम लिख देंगे हिंस्त्राः पशवः, अर्थात हिंसक पशु। खा नंबर, पार्वती तपस्यार्थम कुत्र अगच्छत। पार्वती तपस्या के लिए कहाँ जाती है? तो हमने पाठ में पढ़ा था कि पार्वती तपस्या के लिए गौरी शिखर में जाती है। तो उत्तर लिखेंगे गौरी शिखरम। गा नंबर, कह शमशाने वसति। शमशान घाट में कौन रहता है? तो इसका उत्तर लिखेंगे शिवः। घा नंबर, शिव निंदाम श्रुत्वा का क्रुद्धा जाता। शिव की निंदा सुन करके कौन क्रोधित हो जाती है? तो इसका उत्तर हम लिखेंगे पार्वती। और आखिरी प्रश्न, बटु रूपेण तपोवनम कः प्राविशत। ब्रह्मचारी के रूप में तपोवन में कौन प्रवेश करता है? तो इसका उत्तर हम लिखेंगे शिवः। तो ये थे प्रश्न संख्या तीन के उत्तर। अब हम करेंगे प्रश्न संख्या चार। प्रश्न संख्या चार में कहा गया है, कह का कम काम प्रति कथयति, अर्थात किसने किसके लिए कहा। तो आइए नीचे के वाक्यों को पढ़ते हैं और उसमें हम जानेंगे कि किसने किसके लिए कहा। उदाहरण के लिए, वत्से तपः कठिनम भवति। वत्से अर्थात पुत्री, तपस्या बहुत कठिन होती है। तो ये बात किसने कहा था? पार्वती की माता ने कहा था और पार्वती से कहा था। इसी प्रकार का नंबर, अहम तपः एव चरिष्यामि, मैं तपस्या ही करूँगी। तो यह बात पार्वती ने कहा था और अपनी माता से कहा था और पार्वती की माता का नाम था मेना, तो इसलिए इसका उत्तर लिख देंगे पार्वती मेनाम प्रति। खा नंबर, मनस्वी कदापि धैर्यम ना परित्यजति। जो मनस्वी लोग होते हैं वो कभी भी धैर्य नहीं छोड़ते हैं। तो यह बात पार्वती ने कहा था और अपनी सखी से कहा था। तो पार्वती की सखी का नाम था विजया, इसलिए इसका उत्तर लिख देंगे पार्वती विजयाम प्रति।
गा नंबर, अपर्णा इति नामना त्वं प्रथिता। अपर्णा इस नाम को तुम प्राप्त कर चुकी हो, अर्थात अपर्णा नाम तुम्हारा हो चुका है। ये किसने कहा था? विजया ने कहा था और पार्वती से कहा था। तो इसका उत्तर लिख देंगे विजया पार्वतीम प्रति। घ नंबर, पार्वती प्रीतोस्मि तव संकल्पेन। हे पार्वती, तुम्हारी दृढ़ निश्चय से मैं प्रसन्न हूँ। तो यह बात किसने कहा था? शिव ने कहा था और पार्वती से कहा था। तो उत्तर लिख देंगे शिवः पार्वतीम प्रति। अंगा नंबर, शरीर माध्यम खलु धर्म साधनम। शरीर सभी धार्मिक कर्मों का साधन माना जाता है। तो यह बात किसने कहा था? बटुक अर्थात ब्रह्मचारी ने कहा था और पार्वती से कहा था। तो इसका उत्तर लिख देंगे बटुः पार्वतीम प्रति। और चार नंबर, अहम तव क्रीत दासोस्मि, मैं तुम्हारे द्वारा खरीदा गया दास हूँ। तो यह बात शिव ने कहा था और पार्वती से कहा था। तो इसका उत्तर हो जाएगा शिवः पार्वतीम प्रति। तो इस प्रकार हमारा प्रश्न संख्या चार भी पूरा होता है। अब हम करेंगे प्रश्न संख्या पाँच। प्रश्न संख्या पाँच में कहा गया है प्रश्नानाम उत्तराणि लिखत। नीचे कुछ प्रश्न हैं, उनका उत्तर लिखना है। तो आइए एक एक प्रश्नों को करते हैं। सबसे पहले का नंबर, पार्वती क्रुद्धा सती किम अवदत। पार्वती क्रोधित होकर के क्या कहती है? तो आइए इसका उत्तर देखते हैं। पार्वती क्रुद्धा सती अवदत यत अरे वाचालो अपसर जगति न कोपि शिव यथार्थ स्वरूपम जानाति यथा त्वमसि तथैव वदसि। बच्चों, यहाँ पर आप जानाति लिख लेंगे क्योंकि यहाँ पर कुछ मिसिंग है, तो यहाँ पर जो शब्द आएगा वो जानाति। तो पार्वती ने क्रोधित होकर के कहा था, अरे वाचाल चुप हो जाओ, संसार में कोई भी नहीं है जो शिव के यथार्थ रूप को जानता है, तुम जैसे हो उसी प्रकार बोल रहे हो। आइए खा नंबर देखते हैं। कहा पाप भागो भवति, पाप का भागीदार कौन होता है? तो इसका उत्तर होगा शिवः निंदा यह करोति शृणोति च पाप भागो भवति। अर्थात शिव की निंदा जो करता है और सुनता है दोनों पाप के भागीदार होते हैं।
गा नंबर, पार्वती किम कर्तुम ऐच्छत, पार्वती क्या करना चाहती थी? तो इसका उत्तर लिखेंगे, पार्वती तपस्याम कर्तुम ऐच्छत, पार्वती तपस्या करना चाहती थी। और आखिरी प्रश्न है, पार्वती कया साकम गौरी शिखरम गच्छति, पार्वती किसके साथ गौरी शिखर में जाती है? तो इसका उत्तर लिखेंगे, पार्वती विजया साकम गौरी शिखरम गच्छति, अर्थात पार्वती विजया के साथ गौरी शिखर पर जाती है। तो इस प्रकार प्रश्न संख्या पाँच के सारे उत्तर हमें मिल चुके हैं। अब हम करेंगे प्रश्न संख्या छः। प्रश्न संख्या छः में कहा गया है, मंजूषातः पदानि चित्वा समानार्थकानि पदानि लिखत, अर्थात मंजूषा में कुछ शब्द दिए गए हैं, इसके समानार्थक शब्द अर्थात पर्यायवाची शब्द हमें लिखना है। तो आइए देखते हैं, माता अर्थात माता, मौनम अर्थात चुप, प्रस्तरे पत्थर में, जंतवः पशु, नयनानि नेत्र। तो, तो आइए एक एक शब्दों के समानार्थक शब्द देखते हैं। शिलायाम का समानार्थक शब्द होगा प्रस्तरे। इसी प्रकार पशुवः का समानार्थक शब्द होगा जंतवः, और अम्बा का समानार्थक शब्द माता। नेत्राणि का समानार्थक शब्द होगा नयनानि, और तूष्णीम का समानार्थक पद मौनम। तो इस प्रकार हमारा प्रश्न संख्या छः भी कंप्लीट हुआ। अब हम करेंगे प्रश्न संख्या सात। प्रश्न संख्या सात में कहा गया है, उदाहरणानुसारम पद रचनाम कुरुतो, अर्थात उदाहरण के अनुसार पद रचना करना है। तो उदाहरण में वसति स्मो, तो इसकी जो पद रचना हुई अवसत, अर्थात हमने पहले ही इस प्रश्न को पढ़ लिया था। किसी भी लट लकार अर्थात वर्तमान काल की धातु के साथ जब स्म शब्द का प्रयोग करेंगे तो वह शब्द लंग लकार अर्थात भूतकाल के अर्थ को बताती है और इसको हम लंग लकार के रूप में लिखेंगे। तो पश्यति स्म, तो इसका जो लंग लकार का शब्द बनेगा अपश्यत। तपति स्म, जो लंग लकार का शब्द बनेगा अतपत, चिंतयति स्म, अचिंतयत, वदति स्म, अवदत, गच्छति स्म, अगच्छत। तो इस प्रकार इसके सारे उत्तर हमें मिल चुके हैं। अब इसी का दूसरा भाग भी करेंगे। इसमें लंग लकार के शब्द हैं, इनको लट लकार के शब्द लिख करके उसमें स्म शब्द का प्रयोग करेंगे। तो देखते हैं कथयति स्म के क्या बन जाएगा, अकथयत। इस प्रकार नयति स्म का जो लंग लकार का शब्द क्या बनेगा, अनयत। पठति स्म अपठत, धावति स्म अधावत और हंसति स्म का अहसत। तो बच्चों, इस प्रकार हमारा संकल्पः सिद्धिदायकः के सारे प्रश्न पूरे होते हैं। आशा करता हूँ आपके लिए ये वीडियो मददगार साबित होगी। यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसी तरह हमारे चैनल के साथ बने रहिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।